जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे ही होंगे, अपने घरों में होंगे, सुरक्षित होंगे। आज का हमारा विषय है, कैसे बढ़े पति पत्नी में आपसी विश्वास और प्रेम। आज के इस भौतिक युग में सबकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा काम है और इस काम के साथ साथ तनाव भी बहुत ज़्यादा है और सबसे ज़्यादा तनाव पति पत्नी के रिश्ते में ही चल रहा है और जिसके कारण रिश्ते टूटते जा रहे हैं, सामंजस्य नहीं हो पा रहा है। इसके बहुत से कारण हो सकते हैं। वो कुंडली जब हम देखते हैं तो उससे पता लग जाता है और उनको पर्सनली कुंडली देखकर उपाय बता दिए जाते हैं। लेकिन सभी बंदे तो अपनी कुंडली नहीं दिखा सकते। तो आज जो मैं आपको उपाय बताऊँगी वो सामान्य उपाय हैं, वो सभी कर सकते हैं। चाहे जिनको अपना जन्म पत्री के बारे में कुछ भी पता हो या ना पता हो, ये कॉमन उपाय हैं, इनको सभी पति पत्नी प्रयोग कर सकते हैं। सबसे पहले एक दूसरे पर भरोसा करना सीखें, एक दूसरे को टाइम दें और एक दूसरे की परिस्थितियों को समझने की कोशिश करें। उसके बाद ये उपाय करें, अवश्य ही आपका रिश्ता अच्छे से बना रहेगा। जो व्यूअर मेरे चैनल पर नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो नोट कीजिए वो उपाय, ताकि आपके और आपके पति या कोई अन्य के लिए देख रहा है तो पति पत्नी के बीच के रिश्ते में आ जाएगी जिन उपायों के करने से मधुरता। किचन में रात में झूठे बर्तन ना छोड़ें, खासकर बेडरूम में तो बिल्कुल भी झूठे बर्तन ना रखें। इससे जो घर में औरतें हैं, खासकर आपकी वाइफ, वो बीमार रह सकती हैं, उनका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। दूसरा, घर में टूटा हुआ कांच या दर्पण या कोई भी टूटा हुआ कांच का सामान ना रखें। तीसरा, घर में नमक मिलाए पानी का पोचा नियमित रूप से लगाए, अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो, और अगर प्रॉब्लम कम है तो आप हफ्ते में एक दिन निश्चित कर लीजिए, उस दिन ये नमक का पोचा आप अपने घर में लगाइए। इससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो और बनाई हुई है, आप उसे भी देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अपने सोने के कमरे में रंग बिरंगे फूलों के चित्र लगाएं, क्योंकि आप फ्लावर पॉट भी रख सकते हैं, बट वो कुछ समय के बाद मुरझा जाएंगे। तो बेटर होगा कि आप एक पेंटिंग लगा लें, या जो वैसे फूल आते हैं प्लास्टिक के, आप वो भी रख सकते हैं। पांचवा उपाय, घर में गुलाब की सुगंध वाली अगरबत्तियां जलाएं। इनसे, इससे माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होगी और घर में जो वातावरण है वो भी मधुर बना रहेगा। सातवां उपाय, ऐसे घर में रहें जहां सूर्य का प्रकाश पर्याप्त मात्रा में आता हो, क्योंकि जिनके घर सूर्य का प्रकाश अच्छे से नहीं आता तो उनके कहीं भी रिश्ते अच्छे नहीं होते। इवन उनके माता पिता के साथ या माता पिता की भी नहीं बनती मिलेगी, या उनके जो रिलेटिव है आदर्श, उनके साथ भी रिश्तों में सामंजस्य उनको नहीं मिलेगा। तो ऐसे घर का चुनाव करें जहां पर सूर्य का प्रकाश अच्छे से आता हो। सातवां, यदि समस्या जटिल है, आपको लगता है कि रिश्ते बस खत्म ही होने वाले हैं, बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम है, तो आप हनुमान जी की शरण में जाएं। प्रत्येक शनिवार को सुंदरकांड का पाठ करें। यह पाठ पत्नी भी कर सकती है और पति भी कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि ये उपाय बस पत्नी को ही करनी है, दोनों ही उपाय कर सकते हैं, पति और पत्नी। आठवां उपाय, घर के पिछले हिस्से में केले का पौधा, केले का पौधा लगाएं और हो सके तो आप पूर्णिमा का व्रत रखें। अगर पीछे गार्डन नहीं है तो आप गमले में घर के जो लास्ट वाली दीवार है वहां पे भी इसको रख सकते हैं। या एक वीडियो है मेरी चमत्कारी पौधे, उसमें दिशा के बारे में बताया गया, वहां पे उसके अकॉर्डिंग आप केले का पौधा अपने घर में लगा सकते हैं। नौवां उपाय, अपने सोने के कमरे में कम से कम इलेक्ट्रॉनिक सामान रखें, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक सामान राहु को रिप्रेजेंट करता है और राहु जो है वो झगड़ों का मूल ग्रह है। तो राहु को अपने वैवाहिक जीवन से दूर रखने के लिए, राहु को एक्टिवेट ना करने के लिए अपने कमरे में इलेक्ट्रॉनिक सामान ना रखें या कम से कम रखें। दसवां उपाय, अपने कमरे में दर्पण जो आपका है उसमें आपका बेड बिल्कुल भी नहीं दिखना चाहिए। अगर ऐसा है तो अपने कमरे के जो दर्पण है, शीशा है, उसको ढक कर रखें। ग्यारहवा उपाय, अपने घर में ही सफेद प्रकाश की व्यवस्था करें। इवन बेडरूम में तो अवश्य ही जो रोशनी है, जो प्रकाश है, वो अच्छे से आना चाहिए, कहीं भी अंधकार में कोना नहीं होना चाहिए। I hope मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी ज्ञानवर्धक जानकारियों के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। जो नए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। खुश रहिए, विश्वास रखिए अपने और अपने रिश्तों में। जय माता दी।